Hello friends, welcome to my kitchen. तो आज हम बनाएंगे नींबू और पुदीने का बहुत ही हेल्दी और स्वादिष्ट शरबत, जिसे पी के आपको गर्मियों के मौसम में बिल्कुल ठंडक प्रदान होगा और पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये शरबत। तो आइए शरबत को बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले पुदीने की पत्ती लेना है और इसे अच्छी तरह से धुल करके साफ़ कर लेना है। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छे से धुल करके साफ़ कर लिया है। और इसके बाद यहाँ पर लेंगे मिक्सी का जार और इसमें हम सारे पुदीने के पत्ते डाल देंगे। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे चीनी। तो चीनी आप जितना मीठा पीना पसंद करते हो उस हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। हमने यहाँ पे पाँच से छः चम्मच चीनी लिया है। और इसके बाद इसमें डालेंगे काला नमक। आप चाहें तो सेंधा नमक भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी। आप चाहें तो भुने हुए जीरे का पाउडर भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। और आधा गिलास हमने इसमें पानी डाल दिया है। अब इसका ढक्कन बंद कर देंगे और अच्छे से इसका पेस्ट बनाएंगे। बिल्कुल बारीक पेस्ट हमने नहीं बनाया है। ये देखिए इस तरह से हल्का सा दरदरा रखा है। आप चाहें तो बिल्कुल बारीक इसका पेस्ट बनाकर इसे छान सकते हैं। मैं इसे छानूंगी नहीं, ऐसे ही इसे सर्व करूंगी। तो यहाँ पर हमने सर्विंग ग्लास ले लिया है। अब सबसे पहले हम ग्लास में डालेंगे आइस क्यूब। तो दो से तीन आइस क्यूब हम इसमें डाल देंगे ग्लास में। एक ग्लास में दो से तीन आइस क्यूब आपको डाल देना है। तो यहाँ पर हमने दो दो आइस क्यूब ग्लास में ऐड किया है। अगर आपके पास आइस क्यूब नहीं है या फिर आप आइस क्यूब नहीं ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप ठंडे पानी से इस शरबत को बनाकर तैयार कर सकते हैं। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे सब्जा सीड। इसे हमने दस मिनट पहले ही पानी में भिगा दिया था, तो ये अच्छे से फूल गया है। तो एक एक चम्मच हम इसमें डालेंगे। ये भी गर्मियों के सीज़न में पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और ये ठंडक प्रदान करता है। तो आप इसे ज़रूर यूज करें। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। और इसके बाद हमने जो पेस्ट बनाकर तैयार किया है इसे इसमें ऐड करेंगे। चार से पाँच चम्मच एक गिलास में डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे ठंडा ठंडा पानी। तो गर्मियों के सीज़न में आप इस तरह से ठंडा ठंडा शरबत बनाकर तैयार करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा पीने में, बिल्कुल ताजगी फ्रेशनेस आ जाती है इसे पीने से। तो आप एक बार इस तरीके से इस शरबत को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। और इसके बाद हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे, जिससे इसका फ्लेवर और भी अच्छा आता है। तो इस तरह से हमने इसमें नींबू निचोड़ दिया है तीनों ग्लास में। और इसका जो बीज है इसे हम हटा देंगे।
और इसके बाद चम्मच से इसे मिक्स कर देना है सारी चीज़ों को। और यहाँ पर हमारा बिल्कुल तरोताज़ा कर देने वाला शरबत बनकर तैयार हो गया है। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मैं इसी तरह से हर रोज़ नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ। तो हर रोज़ नई नई रेसिपी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास पहुँचे। और इस तरह से बहुत ही आसानी से बनने वाला और तन मन को बिल्कुल तरोताज़ा कर देने वाला इस शरबत को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। ये बहुत ही आसान है इसे बनाना, फटाफट से ये पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना कीमती टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।